नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का eKnowledgeTime में। दोस्तों, रसिया का moon mission Luna 25 शायद मून सरफेस पर क्रैश हो गया है। उससे रसिया के space agency Roscomos का कम्युनिकेशन नहीं हो पा रहा है। तो अभी के लिए लग रहा है कि रसिया के लिए बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है। इसको लेकर यूरोपियन कंट्रीज खुशी मना रहे हैं कि देखो रसिया सैंतालीस साल बाद मून मिशन लॉन्च किया, उसमें फेल हो गया। इस पर अमेरिका, यूक्रेन जैसे देश तो रशिया का प्रॉपर मजाक बना रहे हैं। हालांकि Roscomos का जो रसिया का space agency है उसके तरफ से कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन अभी तक तो नहीं आया है कि Luna 25 crash हो गया है। उसका कहना है कि कम्युनिकेशन ग्लिच आया है जिससे लूना 25 से संपर्क नहीं हो पा रहा है, हम कोशिश कर रहे हैं उससे कनेक्ट करने के लिए। लेकिन अलग-अलग सोर्सेज से बात सामने आ रही है कि जब रसिया का मून लैंडर मून के South पोल पर लैंडिंग के लिए मून की तरफ बढ़ रहा था तो उसमें अचानक से जो इंपल्स था वो बढ़कर डेढ़ गुना से ज्यादा हो गया, जिसकी वजह से संभावना यह है कि लैंडर सीधे मून पर जाकर क्रैश हो गया, या फिर यह हो सकता है कि किसी और दिशा में चला गया हो, लेकिन यह कंफर्म नहीं है अभी तक। हो सकता है कि Luna 25 लैंड नहीं कर पाया हो और मून का चक्कर लगा रहा हो और बाद में जब कम्युनिकेशन Roscomos से हो तो लैंड कराने में सफलता हो। अगर ऐसा होता है तो जो रेस चल रहा था कि चंद्रमा के South पोल पर पहले कौन पहुंचेगा, Chandrayaan 3 या Luna 25, उसमें से हमारा Chandrayaan 3 Luna 25 से पहले South पोल पर लैंड कर जाएगा और भारत बन जाएगा दुनिया का पहला ऐसा देश जो मून के South पोल पर अपना रोवर उतारा। इसको लेकर हम एक्साइटेड तो हैं कि हमारा Chandrayaan 3 पहले पहुंचेगा, लेकिन इस बात को लेकर बिल्कुल खुश नहीं है कि चलो Russia का moon mission था वो फेल हो गया, हम आगे निकल आए। ऐसा होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि रसिया का वैसे ही फील हो रहा होगा जैसे हमें चंद्रयान 2 के बाद हुआ था। तो बिल्कुल हम उम्मीद करते हैं कि Luna 25 भी मून पर लैंड करे और स्पेस के रेस में हम सब साथ चलें।